नमस्कार बच्चों। चलिए देखिए, कल मैंने आपको बेसिक कंसेप्ट स्टार्ट किया था, जहाँ तक पे हम वॉल्यूम तक पहुँच गए थे। आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भेज दूँगी, उस वीडियो को इजीली देख लीजिए और समझ लीजिए कि हमने पहले क्या क्या चीजें पढ़ ली हैं। ठीक, आज देखते हैं वॉल्यूम। वॉल्यूम क्या होता है बेटा? वॉल्यूम क्या होगा, जैसे आपका कोई भी सब्सटेंस आप लेते हैं, उसकी लेंथ, ब्रेथ, हाइट में कितना है एग्जिस्ट करता है थ्री, क्योंकि वॉल्यूम क्या है, एक थ्री डी डायरेक्शनल में होगा। जैसे आपने देखा कि यहाँ पे एक डायग्राम बना के मैं आपको दिखाती हूँ। ड्राइंग तो अच्छी है नहीं मेरी, चलो फिर भी बना लेते हैं। ठीक है, देखिए आपने क्या बनाया, एक क्यूब बनाया और इस क्यूब में देखिए आपको क्या क्या मिलेगा। यहाँ पे देखिए, अगर आप यहाँ से बात करते हैं, इस एज की बात करते हैं, तो यहाँ इसकी क्या है, ये इसकी हाइट है, है ना, ये कितना लेंथ है, ये कितना डेप्थ है, मतलब कितना गहरा है। ठीक है, L into B into H, ये क्या होती है किसी चीज की, मतलब वॉल्यूम क्या होगा, वॉल्यूम बेटा आपका क्या होगा, एक थ्री डी डायरेक्शन, जो थ्री डी स्ट्रक्चर है किसी भी चीज का, वो क्या होगा आपका वॉल्यूम होगा। क्लियर बात? चलिए, तो ये आपकी क्या रहेगी, वॉल्यूम रहेगी। अगर आप इसे मेजर करेंगे तो लेंथ को भी आप किसमें मेजर करेंगे, मीटर में। लेंथ को भी आप मेजर करने वाले हैं किसमें, मीटर में। और जो ब्रेथ है, विड्थ को भी आप चलिए देखिए बेटा, अगर लेंथ को किसमें मेजर करोगे, मीटर में, और ब्रेथ को भी किसमें मेजर करोगे, मीटर में, और हाइट को भी किसमें मेजर करोगे, मीटर में, तो ये क्या हो जाएगा, मीटर क्यूब हो जाएगा, है ना। वैसे ही लेकिन जो यूनिट होती है, यूनिट आप इससे भी छोट छोटी लेंगे हम, तो centimetre into centimetre into centimetre, तो क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा। ठीक है, तो भी किसी भी चीज का, जैसे अगर आप वॉल्यूम की कुछ यूनिट लिखा देती हूँ मैं आपको, वॉल्यूम दिया है, है ना, आपको वॉल्यूम गिवन है, तो वॉल्यूम किस तरह से गिवन है बेटा, क्या क्या लिखने वाले हैं इसमें, देखिए अब आपको वॉल्यूम दिया हुआ है कितना? थाउज़ेंड सेंटीमीटर क्यूब। ये किसके इक्वल हो जाएगा? ये किसके इक्वल हो जाएगा? थाउज़ेंड एमएल के इक्वल हो जाएगा, है ना? थाउज़ेंड मिलीलीटर के इक्वल हो जाएगा। और यही जो थाउज़ेंड मिलीलीटर है, ये किसके इक्वल हो जाएगा? वन डेसीमीटर के इक्वल हो जाएगा, डेसीमीटर क्यूब के इक्वल हो जाएगा, और जिसकी वैल्यू किसके बराबर होगी? वन लीटर के बराबर। तो ध्यान देना, आपको वन मीटर में वन मीटर इक्वल टू क्या आएगा? हंड्रेड सेंटीमीटर, है ना? वन मीटर में क्या आता है? हंड्रेड सेंटीमीटर आता है। वैसे ही सेम यूनिट आपकी क्या होती हैं, यहाँ पर भी यूज़ हुई, ठीक हो गया। अब आप कहोगे मैम एक डेसीमीटर कितना छोटा सा यूनिट है, जैसे इसी के अगर हम छोटे छोटे पार्ट बना दें तो जो सबसे छोटा वाला पार्ट होता है वहाँ पे उस पार्ट के हिसाब से हम क्या करते हैं, किसी भी चीज का क्या लोगे, वॉल्यूम लोगे। अब वॉल्यूम लोगे जैसे पूरे कंटेनर का अगर आप वॉल्यूम ले रहे हैं तो इसके एक छोटे से स्मॉल पार्टिकल का जितना इसका वॉल्यूम है उस वॉल्यूम के हिसाब से लेंगे। क्योंकि जब केमिस्ट्री में होता क्या है, जैसे अगर आप बात करेंगे किसकी, अगर आप बात करते हैं कोई भी मेजरमेंट की, जैसे वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस आप करते हैं, अगर आपको पता करना है एक टैंकी में कितना वाटर है तो पूरा टैंक या फिर एक टैंक वाटर में आपका कितना, आपको क्या डालना है, क्लोरीन डालना है, ब्लीचिंग पाउडर डालनी है, तो कितना घुला है उसमें एक छोटा सा यूनिट लेके आप उसे मेजर करेंगे। क्लियर बात? अब देखते हैं डेंसिटी को कैसे मेजर करेंगे। दूसरी बात हम करते हैं मेजर ऑफ डेंसिटी। डेंसिटी क्या होती है? वॉल्यूम तो आपको समझ आ गया। वॉल्यूम आपको क्या होती है, L into L into L आप लर्न कर लेंगे, है ना। मीटर क्यूब इसकी, जो मीटर क्यूब इसकी क्या हो जाएगी, यूनिट हो जाएगी। लेकिन अगर आप डेंसिटी की बात करेंगे तो डेंसिटी में क्या होगा, बढ़िया करके आपको समझना है एक एक चीज। Density of a substance is amount mass per unit volume. किसी भी डेंसिटी क्या होगी, कोई भी सब्सटेंस में कितना मास है, कितना अमाउंट है, किसमें, पर यूनिट वॉल्यूम में, ठीक है। जैसे अभी आपने देखा वॉल्यूम क्या थी, वॉल्यूम क्या थी, किसी भी कंटेनर में जो उसकी लेंथ ब्रेथ हाइट पे डिपेंड कर रही थी वो क्या थी, उसकी वॉल्यूम थी।
ठीक बात हो गई। ये जैसे हमने यहाँ पर ये डायग्राम बनाया था, लेंथ ब्रेथ एंड हाइट पे जो था, ये आपकी यहाँ पे इस तरह से मीटर क्यूब में आपकी वॉल्यूम थी, यूनिट था। अब इसमें जो एक यूनिट एरिया में, जैसे एक यूनिट एरिया में कितना कोई सब्सटेंस आपका क्या है, प्रेजेंट है, समझ गए क्या? किसी भी एक यूनिट एरिया में कितना अमाउंट ऑफ जो सब्सटेंस है वो प्रेजेंट है, वो क्या होती है, डेंसिटी होती है। डेंसिटी का जो फॉर्मूला होगा बेटा, density equals to mass upon volume. क्या होगी? Density equals to mass upon volume. Clear बात हो गई। अब इसकी एसआई यूनिट की बात करें तो SI unit of mass divided by SI unit of volume. अब देखिए मास की जो यूनिट होती है वो क्या होती है, केजी होती है। वॉल्यूम की क्या होती है, मीटर क्यूब होती है। क्या होती है, मीटर क्यूब होती है। ये किसके इक्वल है, डेंसिटी के इक्वल है, रो से इसे डिनोट करते हैं। अब बेटा जी आप देखिए इसको हम नॉर्मली लिखेंगे, डेंसिटी इक्वल्स टू क्या आ जाती है बेटा, डेंसिटी इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, KG per metre cube, KG per metre cube. Inverse आ जाएगा क्योंकि यहाँ पे फ्रैक्शन में था तो ये ऊपर चले जाएगा, तो साइन क्या आ जाएगा, नेगेटिव। यहाँ पे कौन सा साइन था, पॉजिटिव साइन था। ठीक बात हो गई। अब ऐसी ही बात करते हैं आप किसकी, टेम्परेचर की। टेम्परेचर, टेम्परेचर क्या होता है बेटा, कहीं पर भी कोई भी चीज को कितना गर्म है, कोई भी सब्सटेंस कितना गर्म है वो किससे पता करेंगे, टेम्परेचर से, यानी कितनी डिग्री हॉटनेस है उसमें। ठीक हो गया, डिग्री क्या है इसकी यूनिट होगी। टेम्परेचर को मेजर करेंगे किससे, डिग्री ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस से, कितना ठंडा है और कितना गर्म है। क्या कोई भी सब्सटेंस कितना ठंडा है और कितना गर्म है, ये क्या किसमें मेजर करेंगे हम, टेम्परेचर में। अब बेटा यहाँ से टेम्परेचर से डायरेक्ट और इसकी डायरेक्ट क्वेश्चन किस तरह से आते हैं, एसआई यूनिट ऑफ टेम्परेचर आपको पता होना चाहिए, केल्विन होता है। ठीक हो गया। और, और भी इंपॉर्टेंट चीज, आपको यहाँ से एसआई यूनिट से जो टेम्परेचर है, टेम्परेचर से बहुत अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस आपको दिखने को मिलेंगे। ठीक है, जैसे टेम्परेचर की अलग-अलग यूनिट्स आपकी रहेंगी। सबसे पहले जो यूनिट में बात करते हैं हम केल्विन में करते हैं, ठीक है। लेकिन टेम्परेचर को आप किसमें मेजर करेंगे, एक तो केल्विन स्केल आता है, है ना। आप सबसे पहले बेटा जो सबसे पहले यूनिट होती है क्या होती है, केल्विन स्केल होती है। और दूसरी यूनिट क्या होती है, दूसरी हम किसमें करते हैं, सेल्सियस में करते हैं, ठीक है ना।
और तीसरा आप किसमें करते हैं बेटा? फ़ारेनहाइट में करते हैं। फ़ारेनहाइट में आप इसे मेजर करते हैं, ठीक है? इसको लिखते हैं केल्विन को लिखते हैं डिग्री केल्विन, इसको लिखते हैं डिग्री सेल्सियस, इसको लिखते हैं डिग्री फ़ारेनहाइट। अब इनमें कैसे आपस का, आपस में रिलेशन है है ना? इसका रिलेशन देखते हैं। 180 डिग्री जो फ़ारेनहाइट है, वो किसके बराबर होगा? 100 डिग्री सेल्सियस के बराबर होगा। समझ गए? इतना जो फ़ारेनहाइट होगा, वो किसके बराबर होगा? इतने डिग्री सेल्सियस। या आप बोल सकते हैं 1.8 degree Fahrenheit equal one degree Celsius. Clear बात हो गई बेटा? और उसके बाद आप फ़ारेनहाइट को डिग्री सेल्सियस में कैसे मेजर करेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा हम समझते हैं। चलिए यहाँ पर समझिए। जो फ़ारेनहाइट आपको काउंट करना है, आपको डिग्री सेल्सियस में कोई चीज़ दी है, आपको फ़ारेनहाइट में क्या करना है, उसको कन्वर्ट करना है, तो क्या करोगे बेटा, नाइन डिवाइडेड बाय फाइव, यहाँ इसको बहुत ध्यान से रखना, ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, ठीक है ना, प्लस थर्टी टू। क्लियर बात हो गई। और यहाँ पे डायरेक्ट आप इस तरह से करेंगे क्या, जब आपको कोई भी सब्सटेंस फ़ारेनहाइट में दिया है, डिग्री सेल्सियस में आपको पता है और कन्वर्ट किसमें करना है, डिग्री फ़ारेनहाइट में आपको कन्वर्ट करना है, तो आप इस फॉर्मूले को यूज़ करेंगे, ठीक है। अगर आपको फ़ारेनहाइट डाटा आपको पता है, गिवन डाटा पता है फ़ारेनहाइट में, और आपको किसमें कन्वर्ट करना है,